गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अभी के वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं WIFI WIFI होता क्या है और उनको प्रयोग में लाने के लिए कौन-कौन से वो डिवाइसेस हैं और WIFI हम प्रयोग क्यों करते हैं वो हम देखने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। WiFi is a wireless network that utilizes one of the I triple E eight zero two point one one wireless standards to achieve a wireless connection to a network. तो देखिए थोड़ा सा आपको प्रश्न आ रहा होगा ये I triple E eight zero two point one one क्या है। तो देखिए एक इंटरनेशनल फोरम है और वो ही डिसाइड करती है कि कैसे किसी डिवाइस को यूज़ करना है, कैसे आ, किस टाइप के वो डिवाइस होने चाहिए, ऐसे स्टैंडर्ड सेट करती है, नियम बनाने वाली एक संस्था है, ऑर्गेनाइजेशन है कह सकते हैं। तो I triple E eight zero two point one one के द्वारा स्टैंडर्डाइज्ड WIFI जो है एक ऐसा नेटवर्क है, है ना, जिसमें हम लोग वायरलेस स्टैंडर्ड्स का प्रयोग करते हैं। क्यों करते हैं? किसी डिवाइस को किसी नेटवर्क से कनेक्ट करने के लिए। मतलब कोई डिवाइस जो है, जैसे कि हम लोग मोबाइल है, हम लोग क्या करते हैं, इंटरनेट यूज़ करते हैं ना भाई, वायरलेस सर्विस का यूज़ करके। तो ये जो वायरलेस WIFI जो है वो I triple E eight zero two point one one के द्वारा ही स्टैंडर्डाइज्ड है, उसी के द्वारा ही इसे मान्यता दिया गया है। A home wireless network uses a wireless access point or router to broadcast a signal using WEP or VEP encryption to send and receive signals from wireless device on the network. तो जो हम घर में जो हम यूज़ करते हैं वायरलेस, है ना, तो वो वायरलेस नेटवर्क से जुड़ने के लिए तो वो एक्सेस पॉइंट या तो रूटर कहलाता है, जो करता क्या है, सिग्नल को ब्रॉडकास्ट करता है या हम रिसीव करते हैं। उसमें इंक्रिप्शन टेक्निक जो यूज़ होता है वो होता है डब्ल्यू ए पी और डब्ल्यू ई पी। अभी इंक्रिप्शन टेक्निक क्या होता है, जैसे कि हम लोग यहाँ से कोई डेटा को भेजेंगे तो भाई वो उसको और बीच में जो हैकर्स होते हैं उस डेटा को ना देख ले करके तो उनको कुछ ऐसे कुछ सेक्रेट कोड में कन्वर्ट करके डेटा को भेजा जाता है। तो वही चीज़ है। तो हम जो घर में रूटर यूज़ करते हैं या एक्सेस पॉइंट यूज़ करते हैं इस WIFI सर्विस को यूज़ करने के लिए, उसमें जो इनक्रिप्ट करने के लिए, डेटा को छिपाने के लिए जो टेक्निक यूज़ होता है उसका नाम है डब्ल्यू ए पी या तो W E P. The picture shows a wireless access point with two antennas and example of how most home users connect to the internet using wireless device. तो नीचे का जो चित्र है देख सकते हैं, ऐसे एंटीना वाले रूटर्स होते हैं, WIFI डिवाइसेस होते हैं। ये पीसीआई है, है ना, पीसीआई डिवाइसेस हैं और ये लैपटॉप में और यूएसबी WIFI है। इसे तो मैं किसी भी डिवाइस में प्लग करूं और WIFI सर्विस यूज़ कर सकता हूं।
WIFI का प्रयोग क्यों किया जाता है? Every network device would need to connect to the network with a network cable. तो देखिए, हम अपने कंप्यूटर को नेटवर्क केबल के ज़रिए हम लोग यूज़ करते हैं, है ना। कैट फाइव केबल का नाम होता है। Having a cable cable for every computer and network device makes installation and deployment much more difficult. तो देखिए, केबल लगाना, उसे इंस्टॉल करना, ये बहुत ही कठिन कार्य होता है, specially for home without the proper wiring. और स्पेशली हम जैसे कॉमन यूज़र घर में यूज़ कर रहे हैं, भाई कहाँ हम केबल बिछाएंगे, कहाँ हम, ये थोड़ा जटिल प्रोसेस है। इसीलिए it also makes mobility impossible. और भाई अगर केबल आप लगा दिए हो घर में और उसको आप अगर ऑफिस ले जाना चाहोगे अपने कंप्यूटर को, लैपटॉप, थोड़ी ना केबल वहाँ तक आप ले जा सकते हो। With WiFi, any compatible device with the proper reception and access rights can connect to the network without having to drag a cable to that device. अगर हमारे पास हमारे कंप्यूटर में या लैपटॉप में WIFI की सर्विस है तो हमें केबल को ले जाने की ज़रूरत नहीं है, हम कहीं पर भी जाएं अपने डिवाइस को हम इंटरनेट से जोड़ सकते हैं। तो वो कौन-कौन से डिवाइसेस हैं जिनमें WIFI की सर्विसेज यूज़ होते हैं? कंप्यूटर, कंसोल्स मतलब प्ले स्टेशंस, है ना, Wii, Xbox, digital photo frame, DVD, Blu-ray, DV, DVR, set top box, e readers, e book readers, home automation devices, printer, scales, smart TV, smartphone, speakers, security camera, tablets, ये ऐसे डिवाइसेस हैं जिसमें WIFI सर्विस का प्रयोग किया जाता है। तो इस लेक्चर में इतना ही। Thank you very much.